हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम लोगों के लिए आज बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आए हैं। उस इंटरेस्टिंग टॉपिक का नाम है कि आज हम लोग जो डिफरेंशिएट करेंगे वो डिफरेंशिएट करेंगे किसके बीच में, save और save as के बीच में। तो हम लोगों ने ये पता करना है आज के save और save as के बीच में डिफरेंस क्या होता है। तो सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे दोस्तों, जब save and save as के बीच में डिफरेंस पता करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक काम करेंगे। सबसे पहले save का मतलब जानते हैं और save as का मतलब क्या जानते हैं। Save का मतलब होता है दोस्तों कि जब हम कोई फाइल फर्स्ट टाइम save करते हैं, it means कि हमने कोई फाइल बनाई, it means हमने यहाँ पे न्यू पे गए और यहाँ पे न्यू पे जाकर के मैंने कोई वर्ड पे फाइल बनाई, ये बना ली और मैंने इसे क्या किया, ओपन कर लिया। ठीक है, अब ये ओपन हो, जब तक ये ओपन हो रहा है तब तक आप हमारे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। ये ओपन हो गया दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करते हैं, हम इज इक्वल टू करते हैं और यहाँ पे आर ए एन डी रैंड करते हैं, ओपन ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट और एंटर कर दिया। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे क्या हुआ, एक पैराग्राफ प्रिंट हो गया। अब इस पैराग्राफ के अकॉर्डिंग हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे जब हम देखेंगे कि ये पैराग्राफ यहाँ पे प्रिंट हो गया है तो अब हम लोग क्या देखेंगे कि यहाँ पे एक फाइल पे चलेंगे। फाइल पे जब मैंने क्लिक किया तो एक चीज ओपन होगी यहाँ पे, एक होगा save और एक होगा save as. जब हम कोई फाइल फर्स्ट टाइम save कर रहे होंगे तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, save पे क्लिक करेंगे। जब वही फाइल को हमने save की हुई फाइल में कुछ और एडिट करते हैं तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे दोस्तों कि यहाँ पे उसको किस नाम से save करेंगे, save as के नाम से save करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, देखिए save है, save पे क्लिक कर दिया, ये हमारा क्या हो गया, फाइल save हो गई। अब जब कभी भी मैं ये वाली फाइल को ओपन करूंगा जो मैंने बनाई थी और यहाँ पे देखूंगा तो ऑलरेडी क्या होगा, इसमें कुछ ना कुछ save किया हुआ होगा, जो save किया हुआ था वही था। अब मेरे को इसमें क्या करना है, सपोज कोई चेंजेस करनी है वर्ड पे, तो जहां जहां पे मेरे को क्या देखना है, चेंजेस करने, it means कि इसे क्या करता हूं, पहले मैं काट देता हूं और यहां पे क्लिक करने के बाद मैं एक पैराग्राफ और ऐड करता हूं, is equal to R A N D. <clears throat> दो पैराग्राफ लिख लिए मैंने। अब दो पैराग्राफ में दोस्तों मैं चाहता हूं कि जो पहला वाला पैराग्राफ है और जो दूसरा वाला पैराग्राफ है वो दोनों अलग फाइल बन जाए। तो इसकी अलग फाइल बनाने के लिए मैं क्या करूंगा दोस्तों, इस फाइल पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे save as पे क्लिक करूंगा। जैसे ही मैं save as पे क्लिक करूंगा दोस्तों तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि ये क्या हो गया, computer और ये डेस्कटॉप।
ठीक है, अब मैं इसे computer के डेस्कटॉप पे किस नाम से save करना चाहता हूँ, इसे मैं save करना चाहता हूँ new word document file number two, और इसे मैं save कर दूंगा। Save, यहाँ पे save का तो हुआ ही नहीं, तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक अनदर लिख देता हूँ, A N O T H E R another, और इसे अनदर फाइल लोकेशन, वहाँ पे save ही नहीं कर सकते, सॉरी, यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इसे यहाँ पे save करना है ना हमें, तो हम लोग इसे क्या करेंगे, save कर देंगे अनदर के नाम से। अब आप लोग दोस्तों क्या देखेंगे कि यहाँ पे हमने जो पहले save किया था वो ये रहा, किस नाम से था, जो इसमें एक पैराग्राफ लिखा हुआ था, ये रहा। और इसी पे जो हमने आगे करेक्शन करी उसको हमने क्या किया, यहाँ पे से देखेंगे, जो हमने दूसरे पैराग्राफ में दूसरा पैराग्राफ ऐड किया था वो कहाँ पे है, वो यहाँ पे है। ये देखिए दो पैराग्राफ ऐड हो गए। तो ये डिफरेंस है दोस्तों save और save as के बीच में। जो save होता है उसमें क्या करते हैं, अगर हम कोई फर्स्ट टाइम डॉक्यूमेंट बना रहे हैं या हमें कोई फाइल मिलती है या कोई मेल पे आती है तो हम लोग उसे क्या करते हैं, सीधा save करेंगे। तो वो क्या करेंगे, हम अपने पास उसे save कर लेंगे। दूसरे नंबर पे जो save as आता है उसमें अगर हम कोई करेक्शन करते हैं तो हमारे पास एक ओरिजिनल कॉपी और एक उसकी डुप्लीकेट कॉपी रखने के लिए save as का ऑप्शन काम वर्क करता है। It means कि कॉपी भी कर सकते हैं या तो फिर हम उसमें कोई एडिट करने के बाद उसे भी रखना चाहते हैं आफ्टर एडिटिंग या मॉडिफाई करने के बाद, तो हम उसमें क्या करते हैं, save as का यूज करते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। वीडियो देखने के लिए thank you so much दोस्तों।